आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Class 12 Geography का ऑब्जेक्टिव सेट 3, यानी ये आपके लिए प्रैक्टिस सेट जिस प्रकार पहले मैंने आपको दिया है उसी प्रकार ये आपका सेट 3 है। जिस प्रकार से आप लोग हर एक वीडियो में प्रैक्टिस करते हो कमेंट करके, इसी प्रकार इस वीडियो में भी आपको कमेंट करके प्रैक्टिस करना है और जांचना है कि कितने प्रश्न आपको आते हैं, सही आते हैं या फिर नहीं आते हैं। नहीं आते हैं तो उन्हें आप कंप्लीट कीजिए। तो चलिए आज के वीडियो में सबसे पहले क्वेश्चन से देखते हैं कि क्या है आपका क्वेश्चन। भारत की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में कौन नगर की परिभाषा का अंग नहीं है? नगर का परिभाषा का अंग नहीं है, ये पूछा गया है। अगर आंसर जानते हो तो वीडियो को रोक करके आप जवाब दे सकते हो, नहीं जानते हो तो समझ लीजिए कि नगर का परिभाषा होने के लिए क्या-क्या ज़रूरी है। किसी भी जनसंख्या का घनत्व अगर प्रति वर्ग किलोमीटर में 400 व्यक्ति हो, यानी प्रति वर्ग किलोमीटर में अगर 400 व्यक्ति की जनसंख्या है तो वो एक नगर कहलाएगा, यानी ये एक नगर का अंग है। दूसरा क्या है, नगर पालिका, निगम आदि का होना। अगर वहाँ पर नगर पालिका है, निगम आदि है तो भी वो नगर कहलाएगा। आगे बढ़ते नेक्स्ट तीसरा ऑप्शन देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, जनसंख्या आकार 5000 व्यक्तियों से अगर अधिक हो, देखिए मिनिमम अगर 5000 भी हो तो भी वो नगर कहलाएगा, ठीक है, और अगर उससे अधिक भी हो तो भी कहलाएगा। तो यहाँ पर जो तीन ऑप्शन में दिए गए हैं ये तीनों नगर होने का अंग है, लेकिन चौथा नहीं है। कैसे नहीं है, ध्यान से समझिए क्या बोला गया है। 75% से अधिक जनसंख्या का प्राथमिक क्षेत्र में संलग्न होना। प्राथमिक क्षेत्र मतलब होता है खेती बाड़ी करना, यही ना होता है। तो अगर जो नगर होगा वहाँ पर 100 में से 75 लोग क्या खेती-बाड़ी की काम करेंगे? नहीं, जस्ट इसका उल्टा होगा, यानी 75% वो लोग प्राथमिक क्षेत्र में नहीं काम करेंगे, कृषि के अलावा दूसरा काम करेंगे, तब होते अंग। लेकिन यहाँ पर क्या बताया गया है, प्राथमिक क्षेत्र में, तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर 4, याद रखिएगा। आगे यहाँ पर देखिए दूसरा नंबर, मानव विकास सूचकांक में भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसकी कोटि सबसे उच्च है, सबसे हाई है, यह आपको बताना है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, अब बताइए कमेंट बॉक्स में कौन सा आंसर होगा, पंजाब, हरियाणा, तमिलनाडु या फिर केरल। तो यहाँ पर होगा उसका उत्तर केरल। आगे देखते हैं नेक्स्ट तीसरा नंबर, किस भाषा परिवार की जनसंख्या सबसे कम है, यह आपको बताना है, द्रविड़, आस्ट्रिक, भारतीय यूरोपीय या फिर चीनी तिब्बती। तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर 4। आगे देखते हैं नेक्स्ट 4 नंबर, और देखिए एक दो क्वेश्चन मैं आपको पूछूंगा, ठीक है, उसका आंसर नहीं बताऊंगा, इससे आपका प्रैक्टिस ही होगा। अगर जानते होंगे तो आंसर का जवाब दे सकते हो, नहीं जानते हो तो आप कहीं से भी ढूंढकर जवाब दे सकते हो। तो यहाँ पर फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या आपका, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी थी? ये 100% बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई सेट में इस क्वेश्चन को मैंने आपको करवाया है। तो इसका उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर दूसरा, एक सौ दो दशमलव आठ करोड़। आगे देखते हैं नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित प्रदेशों में कौन सुप्रलेखित प्राचीनतम नगरीय बस्ती है? देखिए यहाँ पर क्या बताया गया है, सबसे प्राचीन नगरीय, ठीक है, नगर आप लोग को पता होगा कि सिंधु घाटी भी है, मेसोपोटामिया भी है, नील घाटी भी है, ये सारे क्या है नगरीय प्राचीन, बहुत ही पुरानी, ये क्या है आपका सभ्यता है। तो बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सुप्रलेखित प्राचीन नगरीय बस्ती है, तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा मेसोपोटामिया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट छठा नंबर क्वेश्चन क्या आपका, हीराकुंड परियोजना अवस्थित है। हीराकुंड जो परियोजना है वो कहाँ पर स्थित है, ये भी क्वेश्चन मैंने पिछले वीडियो में करवाया है। अगर जो भी नए स्टूडेंट मेरे चैनल में अभी जुड़ रहे हैं तो आप लोग सबसे पहले मेरे चैनल को चेकआउट कीजिए, ठीक है। प्लेलिस्ट में देखिए, मेरे चैनल के वीडियो में देखिए, बहुत सारे क्वेश्चन, MCQ question, यहाँ तक कि सब्जेक्टिव क्वेश्चन और Question bank के भी क्वेश्चन मैंने करवा दिए हैं। आप लोग जाकर देखिए और उसको पढ़िए, समय कम है, पढ़ाई रेगुलर करते रहिए। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स का उत्तर क्या होगा, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो उत्तर है वो आपका उड़ीसा में, यानी ऑप्शन नंबर पहला। सेवन नंबर क्वेश्चन क्या आपका, निम्नलिखित में कौन सबसे छोटी है? Krishna basin, Godavari basin, Tapi basin या नर्मदा बेसिन। देखिए सबसे छोटी की बात कर रही है, तो यहाँ पर सबसे छोटी बेसिन कौन है? तापी बेसिन, ठीक है, इन सभी से बहुत छोटा है। तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीसरा। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है इन्हीं चारों में से सबसे बड़ा कौन है, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर एट क्या आपका, निम्नलिखित में कौन रेशेदार फसल है? ऐसा फसल जिससे हमें रेशा मिलता है या उससे धागे बनाए जाते हैं, तो वैसे फसल को रेशेदार फसल कहते हैं। कॉफ़ी, चाय, गेहूं या फिर कपास। तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर फोर कपास। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन क्या आपका, हरित क्रांति संबंधित है। हरित क्रांति किससे संबंधित है? खाद्यान्न उत्पादन से, चाय उत्पादन से, दूध उत्पादन से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर पहला, खाद्यान्न उत्पादन से, ठीक है, यानी अनाज का जो उत्पादन होता था उसमें बढ़ोतरी के लिए हरित क्रांति लाया गया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस क्या है आपका, निम्नलिखित में कौन भारतीय कृषि की समस्या है? भारत में जो किसान है उसके लिए क्या समस्या होती है खेती करने के लिए? पहला ऑप्शन क्या आपका, निम्न उत्पादकता, मतलब एकदम कम उत्पादक होती है, कम पैदावार होता है ना। आगे है दूसरा ऑप्शन में विखंडित जोत, जी हाँ, एकदम खंड खंड में जोता जाता है अलग अलग कैटेगरी से। तीसरा अनियमित मानसून, मतलब समय पर वर्षा हुई तो खेती हुई, नहीं हुई तो फिर जमीन बंजर है। तो ये तीनों यहाँ पर आंसर होंगे जो भारतीय कृषि के लिए बहुत बड़ी समस्या है। यहाँ पर इसका उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर चौथा। आगे बढ़ते नेक्स्ट ग्यारह नंबर क्वेश्चन, मुंबई में पहला आधुनिक सूती वस्त्र कारखाना स्थापित किया गया, क्योंकि आखिर यहाँ पर मुंबई में आधुनिक सूती वस्त्र कारखाना जो स्थापित किया गया वो क्यों किया गया, क्या कारण था? तो कारण देखिए ध्यान से, मुंबई एक पतन है, ठीक है, मुंबई एक वित्तीय केंद्र भी था, मुंबई एक यहाँ पर कपास उत्पादन क्षेत्र एकदम सामने है, है ना, जैसे महाराष्ट्र सबसे बड़ा कपास उत्पादक क्षेत्र है। इनमें से सभी, यानी यहाँ पर ये सारे कारण हैं जिस कारण मुंबई में पहला आधुनिक सूती वस्त्र कारखाना स्थापित किया गया था। तो यहाँ पर इसका उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर फोर।
आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 12 क्या आपका, बोकारो इस्पात केंद्र क्या है? मिश्रित क्षेत्र है, निजी क्षेत्र है, या फिर सार्वजनिक क्षेत्र में है, या फिर इनमें से कोई नहीं है? तो इसका उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर तीसरा, सार्वजनिक क्षेत्र में है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, और वीडियो को लाइक कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 13 नंबर, बालाघाट मैग्नीज क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? झारखंड में, उड़ीसा में, छत्तीसगढ़ में या फिर मध्य प्रदेश में? तो क्वेश्चन नंबर 13 का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर 4 मध्य प्रदेश में स्थित है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 14 क्या आपका, निम्नलिखित में कौन परंपरागत ऊर्जा स्रोत है? एक ऐसा ऊर्जा स्रोत जो परंपरा से हम लोग यूज करते आ रहे हैं। कोयला भी है, पेट्रोलियम भी है और प्राकृतिक गैस है जो हम लोग घर में गैस चूल्हा में यूज़ करते हैं। तो इसका उत्तर क्या होगा? इनमें से सभी, यानी 4। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट 15 नंबर, भारत में प्रथम नाभिकीय ऊर्जा परियोजना स्थापित की गई थी। पहली नाभिकीय ऊर्जा परियोजना कहाँ पर स्थापित की गई थी? मोस्ट vvi question है, याद रखिएगा, आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा तारापुर में, ठीक है। ये कहाँ पर है? ये शायद महाराष्ट्र में स्थित है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट 16 नंबर, 16 नंबर क्वेश्चन क्या आपका, निम्नलिखित में से कौन स्थलावध पोताश्रय है? पोताश्रय स्थलावध मतलब होता है कि बंदरगाह है, ठीक है। तो ये आपको बताना है कि कहाँ पर है, कौन सा है, सॉरी कौन सा है, हल्दिया है या फिर मुंबई है या फिर विशाखापत्तनम है या फिर एन्नौर है। तो इसका जवाब आप लोग जरूर दीजिएगा। इसका दो ऑप्शन में से एक सही है, विशाखापत्तनम या फिर एन्नौर, ठीक है। देखते हैं कितने स्टूडेंट इसका जवाब दे पाते हैं, नहीं दे पाओगे तो फिर हम आपको कमेंट में बता देंगे। आगे देखिए यहाँ पर 17 नंबर क्वेश्चन क्या आपका, पूर्व पश्चिम गलियारा जोड़ता है। पिछले वीडियो में या फिर किसी एक वीडियो में मैंने आपको बताया था, कभी भी मैप अगर ड्रॉ करोगे तो ऊपर वाला भाग उत्तर होता है, नीचे वाला भाग दक्षिण होता है, दाहिने वाला भाग पूरब होता है और बाएं वाला भाग पश्चिम होता है। तो यहाँ पर क्या बोला गया, पूरब से पश्चिम, यानी इस साइड से इस साइड। तो बताइए कौन सा गलियारा जोड़ता है यहाँ पर, इसका उत्तर क्या होगा? तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर 4, ठीक है। सिलचर को पोरबंदर से, यहाँ पर सिलचर है पूरब में और इधर गुजरात की तरफ में पोरबंदर है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो जोड़ता है यही आपका पूरब पश्चिम गलियारा जोड़ता है। कई तरीके से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो मैप आपको डीपली देखना है, खास करके एनसीईआरटी बुक के अनुसार। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 18, भारत में वायु परिवहन सेवा की शुरुआत कब हुई थी? ये आपको बताना है। 1947 में, 1911 में, 1921 में, 1935 में। तो क्वेश्चन नंबर 18 का जो उत्तर है वो है आपका ऑप्शन नंबर दूसरा, यानी 1911 में। आगे देखते हैं नेक्स्ट 19 नंबर, भारतीय रेल प्रणाली को कितने मंडलों में बांटा गया है? बहुत सारे स्टूडेंट इसका जवाब जानते होंगे, तो कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा जवाब। देखिए यहाँ पर ऑप्शन में क्या आपका 12, 9, 20 या इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर ऑप्शन में आंसर नहीं है तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर 4। लेकिन रियली में कितने होते हैं? तो रियली में 17 जोन है, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पर 20 नंबर क्वेश्चन क्या आपका, प्रादेशिक नियोजन का विशिष्ट लक्षण क्या है? तो यहाँ पर ऑप्शन क्या आपका, आर्थिक व्यवस्था में विभिन्न सेक्टरों का विकास, परिवहन जाल तंत्र में क्षेत्रीय विभिन्नताएं, या फिर क्षेत्र विशेष के विकास का उपागम, या फिर ग्रामीण क्षेत्रों का विकास। तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर पहला, ठीक है, आर्थिक व्यवस्था में विभिन्न सेक्टरों का विकास।
आगे देखिए यहाँ पर 21 नंबर क्वेश्चन, क्या आपका 21 नंबर, निम्नलिखित में किसे कर्तन दहन कृषि कहते हैं? कर्तन दहन कृषि होता क्या है? ऐसा कृषि जिसमें छोटे से भूभाग में, छोटे से ज़मीन में पेड़ को काटकर उसमें खेती बाड़ी की जाती है, ठीक है। उसके बाद फिर एक बार दो बार करने के बाद फिर उस भाग को छोड़ दिया जाता है, फिर नेक्स्ट जगह पर उसी तरह पेड़ पौधे काट कर, जैसे झूम खेती होती है ना, वैसे ही कर्तन दहन कृषि होती है। जैसे झूम खेती प्राचीन काल में किया जाता था, उसी तरह इसको भी प्राचीन काल में किया जाता था। पुराने पुराने औजार होते थे इस खेती को करने के लिए, तो उसी को कर्तन दहन कृषि कहा जाता है। तो कर्तन दहन कृषि को भी क्या कहा जाता था? सघन निर्वाह कृषि? जी नहीं, ये नॉर्मल कृषि होता था, सघन नहीं होता था। सघन निर्वाह कृषि में बहुत ज़्यादा मात्रा में कृषि होती है। आदिम निर्वाह कृषि, जी हाँ, यही उत्तर है। आदिम ज़माने में जो निर्वाह के लिए यानी अपने जीवन यापन के लिए खेती बाड़ी की जाती थी, उसी को कर्तन दहन कृषि भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर इसका उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर दूसरा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट 22 नंबर क्वेश्चन नंबर 22 क्या आपका, फूलों की कृषि कहलाती है मिश्रित कृषि, ट्रक फार्मिंग, रोपण कृषि या पुष्पोत्पादन यानी पुष्प का उत्पादन। तो क्वेश्चन नंबर 22 का उत्तर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर 22 का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर 4 पुष्प उत्पादन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट 23 नंबर, निम्नलिखित में कौन रोपण फसल है? मक्का, गेहूं, चाय या फिर राई। तो बताना आपको रोपण फसल कौन है। तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीसरा यानी चाय। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 24 क्या आपका, रबड़ किस प्रकार की कृषि की उपज है? रबड़ किस प्रकार की कृषि की उपज है ये आपको बताना है। रोपण कृषि, भूमध्य सागरीय कृषि, प्रारंभिक स्थायी कृषि या फिर मिश्रित कृषि। तो इसका उत्तर होगा रोपण कृषि, ठीक है। रबड़ हो गया, चाय हो गया, कॉफ़ी हो गया, ये सारे आपके क्या है, रोपण कृषि है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट 25 नंबर, 25 नंबर क्वेश्चन क्या है, ध्यान से देखिएगा। 25 नंबर क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित विद्वानों में किसने मानव विकास सूचकांक का निर्धारित किया? मतलब कौन थे जिन्होंने मानव विकास सूचकांक को निर्धारित किए? तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर दूसरा डॉक्टर महबूब उल हक, ठीक है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट 26 नंबर, निम्नलिखित में से कौन मानव भूगोल का उपागम नहीं है, ये आपको बताना है। देखिए इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, क्यों ये क्वेश्चन मैंने कई बार करवाया है, तो बताना है चारों में से कौन सा ऑप्शन होगा सही। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट 27 नंबर, निम्नलिखित में से कौन विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र है? विरल जनसंख्या वाला मतलब एक होता है सघन, एक होता है विरल। सघन मतलब एकदम घनी आबादी वाला, विरल मतलब एकदम ज़्यादा घना नहीं होना चाहिए। तो आपको बताना कौन सा ऑप्शन वाला जगह में विरल जनसंख्या क्षेत्र है? पश्चिमी यूरोप में, दक्षिण पूर्वी एशिया में, उत्तर पूर्व संयुक्त राज्य अमेरिका में या फिर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में। इसका भी जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। ये टोटल 3 क्वेश्चन मैंने आपसे आज के वीडियो में पूछे, इससे ज़्यादा मैं आपको नहीं पूछूंगा, ठीक है। नहीं जानोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ढूंढ कर लाइएगा, ये आपके फायदे के लिए ही मैं क्वेश्चन पूछता हूँ। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट 28 नंबर, निम्नलिखित संख्या में कौन जनसंख्या के कार्यशील आयु वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है? मतलब कितना से कितना उम्र के बीच में ही आप काम कर सकते हो, ये बताना है। यहाँ पर कौन सा ऑप्शन होगा, 15 से 59, 15 से 65 या फिर 18 से 66 या फिर 15 से 64। देखिए इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर पहला। क्यों होगा?
क्योंकि यहाँ पर 15 से 59 है, यानी 60 साल जैसे ही होता है तो लोग रिटायर कर जाते हैं, इसका मतलब वो कार्यशील नहीं है। तो यहाँ पर ये उत्तर होगा ऑप्शन नंबर पहला, ठीक है। ये बढ़ते नेक्स्ट 29 नंबर, निम्नलिखित देशों में किसका लिंग अनुपात विश्व में सबसे अधिक है? तो यहाँ पर देखिए इसका उत्तर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 29 का, आप लोग सभी को इसका आंसर जरूर जानते होंगे, तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप कीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर 29 का जो उत्तर है वो है आपका ऑप्शन नंबर पहला लाटविया, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 30 के आपका, निम्नलिखित में कौन विकास का सर्वोत्तम संकेतक है, ये आपको बताना है। मतलब कैसे हमको पता चलेगा कि विकास एकदम अच्छा हो रहा है, उसका विकास आगे बढ़ रहा है, इसका क्या कारण है? आकार में वृद्धि, गुण में साधारण परिवर्तन, आकार में स्थिरता या फिर गुण में धनात्मक परिवर्तन। तो सीधा बात है, अगर किसी भी चीज़ की क्वालिटी में धनात्मक परिवर्तन होगा, ग्राफ ऊपर जाएगा, नेगेटिव नहीं होगा, तो यही होगा विकास का सर्वोत्तम संकेत। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट इकतीस नंबर, इकतीस नंबर क्वेश्चन क्या आपका, तूतीकोरिन पतन स्थित है कहाँ पर है, ये आपको बताना है। केरल में, कर्नाटक में, तमिलनाडु में या आंध्र प्रदेश में। तो क्वेश्चन नंबर 31 का जो उत्तर है वो आपका ऑप्शन नंबर तीसरा तमिलनाडु में। आगे देखते हैं नेक्स्ट 32 नंबर क्वेश्चन, अम्ल वर्षा का कारण क्या होता है? जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, वायु प्रदूषण या भूमि प्रदूषण। ट्रिक के तौर पर आप ऐसे यूज कर सकते हो, वर्षा होती है तो बादलों से होती है और बादल कहाँ पर होती है, हवाओं के बीच में होती है। तो यहाँ पर जब तक वायु प्रदूषण नहीं होगा तब तक अम्ल वर्षा नहीं होगी, तो वायु प्रदूषण तो अम्ल वर्षा, ठीक है। तो इस प्रकार से ट्रिक यूज़ करके भी समझ सकते हो। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट 33 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन चतुर्थ सेक्टर यानी चौथे क्षेत्रक में क्रियाकलाप से संबंधित है? चतुर्थ क्षेत्रक के क्रियाकलाप से संबंधित है, ये आपको बताना है कौन है। संगणक विनिर्माण या फिर विश्वविद्यालय शिक्षक या फिर कागज़ और लुगदी निर्माण या फिर पुस्तकों का मुद्रण। बहुत ही सिंपल है, इसका उत्तर होगा विश्वविद्यालय शिक्षक, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट 34 नंबर, लंबी दूरी तक भारी सामान ढोने के लिए कौन सबसे सस्ता परिवहन साधन है? पहला ऑप्शन सड़क परिवहन, दूसरा आपका रेल परिवहन, तीसरा जल परिवहन, चौथा वायु परिवहन। तो कौन सा परिवहन से हम लोग जितना चाहे उतना भारी सामान ढो सकते हैं एकदम सस्ते साधन में, तो बताना है कौन सा उत्तर होगा। तो यहाँ पर इसका उत्तर होगा जल परिवहन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट 35 नंबर, 35 नंबर क्वेश्चन क्या आपका, रेल मार्ग के जाल का सघनतम घनत्व है। रेल मार्ग के जो जाल है, मतलब रेल मार्ग सबसे ज़्यादा कौन से एरिया में, यहाँ पर टोटल 4 एरिया दिया हुआ है, कौन से एरिया में बहुत ही ज़्यादा एकदम घना है, बहुत ही ज़्यादा रेल का मार्ग बिछाया गया है? ब्राज़ील में, संयुक्त राज्य अमेरिका में, कनाडा में या रूस में? तो इसका उत्तर होगा संयुक्त राज्य अमेरिका में, ठीक है, ऑप्शन नंबर दूसरा। तो ये थे आपके प्रैक्टिस सेट तीसरा, ठीक है। तो प्लीज़ आप लोग जरूर वीडियो को लाइक कीजिएगा, जो भी नए व्यूअर है चैनल को अब तो सपोर्ट कीजिए, अब तो सब्सक्राइब कीजिए। अगर अच्छे यूट्यूब चैनल को आगे बढ़ाइएगा तो आपके लिए ही बेटर होगा, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड।